हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। लास्ट टाइम फिज़िक्स में हमने जितना भी हमारा साइंस कंपोनेंट में फ़िज़िक्स के अंदर सिलेबस था वो डिस्कस किया था। सो, आज से हम फिज़िक्स का हमारा फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, that is motion. और मोशन में हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी हैं वो हमने लास्ट टाइम सिलेबस जब डिस्कस किया था वहाँ पे देख लिया था, ठीक है। सो मोशन जो रहेगा हमारा फिज़िक्स का फर्स्ट टॉपिक रहेगा जिसको हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। मोशन में सबसे पहले हम पढ़ेंगे about what is motion, rest and what is point object, इसका कॉन्सेप्ट। अब जब हम कहते हैं कि ऑब्जेक्ट जो है मोशन में है या फिर रेस्ट में है, तो उससे हमारा क्या मतलब होता है। ऑब्जेक्ट मोशन में मतलब, जब हम कहते हैं कि ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन में है, इसका मतलब ये है कि जो ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है। जब ऑब्जेक्ट मूव कर रहा होता है तो हम बोलते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है, ठीक है। और अगर ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रहा होता तो हम बोलते हैं कि जो ऑब्जेक्ट जो है वो क्या है, एक रेस्ट पे है। सो, कैसे पता चलता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है या मूव नहीं कर रहा है? हम जो है उसकी पोजीशन देखते हैं, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट है उसकी पोजीशन देखते हैं with respect to its surroundings. अगर वो अपनी position with respect to its surroundings change कर रहा है with the passage of time, तो हम बोलेंगे कि जो ऑब्जेक्ट है वो किस में है, मोशन में है, ठीक है। अगर वो अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है with respect to its surroundings, तो हम बोलेंगे कि जो ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन में है। For example, a car is said to be in motion if it's changing its position with respect to its surrounding. For example, एक गाड़ी है, ठीक है, और उसके सराउंडिंग्स क्या क्या होंगे, जो आसपास के लोग हो गए, ठीक है, वो हो गए, ट्रीज वगैरह हो गए, उसके जो भी उसके आसपास की चीज़ें हैं उसके रिस्पेक्ट में अगर वो अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, वो गाड़ी अपनी पोजीशन चेंज कर रही है, it means गाड़ी मूव कर रही है, ठीक है, और हम कहेंगे कि जो कार है वो क्या है, मोशन में है, ठीक है। अब जब भी हमें कोई पोजीशन बतानी होती है, किसी भी ऑब्जेक्ट की हमें अगर पोजीशन बतानी होती है, तो हम हमेशा जो पोजीशन है किसी ऑब्जेक्ट की वो हम बताते हैं with the help of a reference point, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट की अगर हम पोजीशन बताएंगे तो हम बताएंगे with the help of a reference point, और उस रेफरेंस पॉइंट को हम बोलते हैं ओरिजिन, ठीक है। ये बात याद रखना कि जब भी हमें किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन बतानी है तो हम किससे बताते हैं, एक रेफरेंस पॉइंट से, और उसे ही हम क्या बोलते हैं, ओरिजिन बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि एक बुक जो है मेरे से फाइव मीटर के डिस्टेंस पे पड़ी है, तो मैं उसकी पोजीशन किससे बता रही हूँ, अपने आप को रेफरेंस मान के मैं उस बुक की पोजीशन बता रही हूँ कि वो जो बुक है मेरे से फाइव मीटर दूर पे पड़ी है। तो जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन बताते हैं तो एक रेफरेंस पॉइंट से बताते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि ये एक स्कूल है और यहाँ पे रेलवे स्टेशन है, तो मैं बोलूँगी कि जो स्कूल है वो रेलवे स्टेशन के ईस्ट में टू किलोमीटर पे है। तो ये मैंने क्या बता दी, स्कूल की पोजीशन बताई। और ये जो मैंने स्कूल की पोजीशन बताई कि वो टू किलोमीटर है रेलवे स्टेशन के ईस्ट में, तो मीन्स यहाँ पे हमारा रेफरेंस पॉइंट क्या हो गया, रेलवे स्टेशन। सो एक बात हमेशा ध्यान में रखना, जब भी हमें किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन बतानी होती है तो उसके लिए हमेशा एक कोई रेफरेंस पॉइंट होता है जिसको देख के ही हम उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन बताते हैं। ठीक है, सो ये हो गया मोशन का और कि हम किस तरह से ऑब्जेक्ट की पोजीशन बताते हैं। सिमिलरली अगर एक ऑब्जेक्ट जो है अपनी पोजीशन जो है with respect to its surroundings change नहीं कर रहा, तो it means वो जो ऑब्जेक्ट है वो किसमें है, रेस्ट में है। ठीक है, for example book lying on the table, एक बुक जो है वो टेबल के ऊपर पड़ी हुई है, ठीक है, और अगर हम उसको कुछ देर बाद देखें तो तब भी अगर वो हमें सेम पोजीशन पे, ठीक है, पड़ी हुई मिलती है, मतलब उसकी सराउंडिंग्स चेंज नहीं हो रही, वो अपनी सराउंडिंग्स चेंज नहीं कर रहा with the passage of time, तो it means कि वो जो हमारी बुक जो है वो किस पे है, रेस्ट पे है। ठीक है, सो ये हमारा कंसेप्ट था मोशन और रेस्ट का। I hope कि मोशन और जो रेस्ट की जो टर्म्स हैं वो आपको क्लियर होंगी। नेक्स्ट चीज़ मेरे को बतानी है आपको, जैसे मैंने बोला कि रेस्ट के केस में क्या होता है कि जो टाइम है वो निकलता जाता है बट जो पोजीशन है वो ऑब्जेक्ट की सेम रहती है। तो अगर हमें रेस्ट के केस में अगर ग्राफ ड्रॉ करना हो बिटवीन टाइम एंड डिस्टेंस, तो हमने क्या पढ़ा अभी कि जो पोजीशन है रेस्ट के केस में वो चेंज नहीं हो रही है। ठीक है, रेस्ट के केस में पोजीशन चेंज नहीं हो रही है, तो इसका जो ग्राफ बनेगा between the distance and time वो क्या बनेगा, a straight line parallel to time axis. अब ये ऐसा क्यों बना, इधर अगर हम देख लें टाइम जो है फॉर एग्जांपल इधर हम फाइव ले लें, इधर टेन ले लें, इधर फिफ्टीन ले लें, यहाँ पे डिस्टेंस फाइव, ठीक है, और यहाँ पे टेन, ठीक है। सो अगर ये किसी एक पोजीशन पे है, ठीक है, कोई भी एक पोजीशन पे है, तो पहले पाँच सेकंड पे भी उसकी पोजीशन सेम थी, अगले दस सेकंड में भी उसकी पोजीशन सेम थी, अगले पंद्रह सेकंड में भी उसकी पोजीशन सेम थी। मतलब टाइम बढ़ते जा रहा है, पोजीशन वैसे ही रह रही है, पोजीशन चेंज नहीं हो रही है। So with the passage of time जो पोजीशन है वो चेंज नहीं हो रही with respect to surrounding, means जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है हमारा रेस्ट पे। तो ये जो ग्राफ आएगा ये है हमारा रेस्ट के लिए, और यहाँ पे जो लाइन ड्रॉ होती है वो हमारी होती है parallel to T axis, means X axis, और एक्स एक्सिस पे इस टाइम पे हमारा हमने लिया हुआ है टाइम। सो ये ग्राफ था हमारा रेस्ट के लिए। Now the next concept that is point object. What is point object? यहाँ पे पॉइंट ऑब्जेक्ट का मतलब है, पहले डेफिनेशन देख लेते हैं कि ये डेफिनेशन क्या कहती है। If the position of the object changes by distance much greater than its own size, then it may be regarded as point object. Means अगर किसी ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है वो चेंज हो रही है, ठीक है, और जो उसका रेफरेंस पॉइंट है, ठीक है, और ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है और ये उसका रेफरेंस पॉइंट है। सो जो साइज है ऑब्जेक्ट का उसके कंपैरिजन में ये जो डिस्टेंस होगा ना रेफरेंस पॉइंट के बीच में और जो ऑब्जेक्ट के बीच में, ये much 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 greater than होगा as compare to the size of the object. तो उस केस में हमारा ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा पॉइंट ऑब्जेक्ट, ठीक है। पॉइंट ऑब्जेक्ट का मतलब अगर हम सिंपल, अ, लेमैन लैंग्वेज में सीखें तो पॉइंट ऑब्जेक्ट मीन्स बिंदु जैसा ऑब्जेक्ट जिसका साइज एक बिंदु जैसा हो। बट यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि जो, अ, साइज है ऑब्जेक्ट का वो एक पॉइंट जितना है, ठीक है। उसका मतलब ये नहीं है कि पॉइंट जितना उसका साइज है। यहाँ पे उसका मतलब ये है कि जो साइज है ऑब्जेक्ट का वो बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, बट डिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण वो जो ऑब्जेक्ट है वो हमें काफ़ी छोटा दिखता है। इसके लिए जैसे एग्जांपल लिया मैंने earth, its motion around the sun, तो उस केस में क्या हो जाएगा, अर्थ हमारा क्या, अगर हम सन को रेफरेंस पॉइंट लें तो अर्थ हमारा क्या हो जाएगा, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट हो जाएगा। बट अगर हम अर्थ एज ए होल की बात करें तो अर्थ का साइज हमें मालूम है कि कितना ज़्यादा होता है। स्टिल हम उसे पॉइंट ऑब्जेक्ट कब कंसीडर कर रहे हैं, जब हम सन को रेफरेंस पॉइंट ले रहे हैं, और जो सन और अर्थ के बीच का डिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है as compare to the size of earth. अगर और एग्जाम्पल लें इसको बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए तो हम स्टार्स की एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। जो हम स्टार्स देखते हैं, हम सबको मालूम है कि जो साइज़ है स्टार्स का वो कितना ज़्यादा है, बट स्टिल अगर हम उन्हें देखें, आसमान में देखें, तो स्टिल हमें जो वो हैं स्टार्स हैं वो कितने छोटे-छोटे दिखाई देते हैं। रीज़न ये नहीं है कि उनका साइज़ छोटा है, स्टार्स का साइज़ बहुत बड़ा है, बट फिर भी हमें वो पॉइंट ऑब्जेक्ट क्यों दिखते हैं, क्योंकि जो अर्थ और स्टार्स के बीच में डिस्टेंस है वो मच ग्रेटर देन है then the size of the star, ठीक है। I hope आपको मोशन, रेस्ट और पॉइंट ऑब्जेक्ट के बीच में इन टर्म्स की क्लैरिटी हो गई है, ठीक है। और हमने ग्राफ भी आई थिंक आपको समझ आ गया होगा कि रेस्ट का ग्राफ किस तरह से बनेगा, ठीक है। अब जब हम मोशन और रेस्ट की बात करते हैं, ठीक है, तो याद रखना ये टर्म्स जो होती हैं ये सेपरेट नहीं है, ये टर्म्स मोशन और रेस्ट जो हैं ये आपस में इंटरलिंक्ड टर्म्स हैं, ठीक है, ये आपस में रिलेटेड टर्म्स हैं, ठीक है। अब जो है ये रिलेटेड टर्म्स हैं, अभी कैसे पता चल, किस तरह से हमें कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है या कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट है, ये कैसे पता चलता है? ये डिपेंड करता है कि हम रेफरेंस पॉइंट क्या ले रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं एक ट्रेन की, ट्रेन में अगर मैं बात करूं पैसेंजर ए की और पैसेंजर बी की, ठीक है, और एक हम एक और पर्सन की बात करते हैं सी की, जो है ट्रेन के आउटसाइड है, ठीक है। अगर मैं बी की बात करूं, ठीक है, बी ए की, बी की बात करूं और रेफरेंस पॉइंट लूं ए, ए हमारा रेफरेंस पॉइंट है, और मैं अगर बी की बात करूं तो ए के रिस्पेक्ट में जो बी होगा वो रेस्ट में होगा, ठीक है। अगर मैं बी पर्सन की बात करूं और ए अपना रेफरेंस पॉइंट लूं तो ए के रिस्पेक्ट में बी जो है वो एक सिटिंग पोजीशन में है और वो अपनी पोजीशन चेंज नहीं करा, तो बी जो होगा वो किस में होगा, रेस्ट में होगा, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बी को रेफरेंस मानूं और ए पर्सन की बात करूं तो बी के अकॉर्डिंग ए जो होगा वो किस में होगा, रेस्ट में होगा, क्योंकि दोनों जो हैं ट्रेन के अंदर बैठे हुए हैं, ठीक है। आप खुद इमेजिन करो अगर आप ट्रेन में बैठे हुए हो किसी अदर पर्सन के साथ, ठीक है, तो जो भी आपका सामने वाला पर्सन होगा आपको तो यही लगेगा कि वो रेस्ट में बैठा हुआ है, क्योंकि आपकी सराउंडिंग्स चेंज नहीं हो रही है, ठीक है, आपके रिस्पेक्ट में वो पर्सन अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहा, तो आपके रिस्पेक्ट में वो पर्सन क्या होगा, रेस्ट पे होगा। But on the other hand अगर मैं इस सी की बात करूं, अब जो ये ट्रेन है वो मूविंग है, अगर ये ट्रेन मूविंग है तो it means जो अंदर के पैसेंजर बैठे हुए हैं वो भी मूव कर रहे हैं। तो जो उसको अगर मैं इस सी रेफरेंस पॉइंट की बात करूं तो इस सी के अकॉर्डिंग ए और जो बी हैं दोनों क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, ठीक है। सो कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में है या रेस्ट पे है, ये एक uh, बड़ा फैक्टर है, वो डिपेंड करता है कि हम रेफरेंस पॉइंट क्या ले रहे हैं, ठीक है। सो जो मोशन और रेस्ट है वो आपस में इंटरलिंक्ड टर्म्स हैं, ठीक है। अगर ये ए जो है रेस्ट पे लग रहा है बी को और बी जो है रेस्ट पे लग रहा है ए को, it doesn't mean कि वो दोनों रेस्ट पे हैं, क्योंकि हम अगर सी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये दोनों मोशन में हैं, ठीक है। I hope कि आपको ये कंसेप्ट जो है मोशन रेस्ट और कैसे ये दोनों इंटरलिंक्ड हैं, इसका कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा, ठीक है। Next comes types of motion. अब मोशन जो है बेसिकली टू टाइप्स का है, uniform motion and non uniform motion. Uniform motion हम तब कहते हैं, ठीक है, सपोज एक कार है वो मूव कर रही है, ठीक है, और हम अगर अगर हम बोल रहे हैं कि कार जो है यूनिफॉर्म मोशन में चल रही है, तो लेमैन लैंग्वेज में हम क्या मतलब समझते हैं, अगर एक पर्सन बोल रहा है कि car is moving with a uniform motion, तो यूनिफॉर्म मोशन मीन्स कि वो equal distance, equal distance travel कर रही है in equal interval of time. For example वो 10 मीटर्स चल रही है in first 5 seconds, then next 10 metres चल रही है अगेन इन नेक्स्ट 5 सेकेंड्स, ठीक है, फिर से वो 10 मीटर्स चल रही है नेक्स्ट 5 सेकेंड्स में। मीन्स सेम टाइम इंटरवल पे सेम डिस्टेंस अगर कवर कर रही है तो हम बोलेंगे कि वो जो ऑब्जेक्ट है एक यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है, मीन्स कि वो एक यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है, ठीक है, ना ज़्यादा तेज ना कम, एक यूनिफॉर्मिटी है, सिमिलैरिटी है, कॉमन है, कांस्टेंट है, ठीक है। सो हम बोलेंगे कि जो कार है, कोई ऑब्जेक्ट है, वो यूनिफॉर्म मोशन में तब चल रहा है जब कि वो इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, मतलब कि वो एक यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है, तब हम बोलेंगे कि ऑब्जेक्ट जो है यूनिफॉर्म मोशन में है। उसका ये मतलब हुआ कि जो वेलोसिटी होगी ऑब्जेक्ट की along a straight line remains constant. अगर वो यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है it means कि उसकी जो वेलोसिटी है वो क्या है, कांस्टेंट है, एक कांस्टेंट वेलोसिटी से वो ऑब्जेक्ट जो है मूव कर रहा है। ये हो गया हमारा यूनिफॉर्म मोशन। एग्जाम्पल क्या ले ली मैंने, if a car travels 5 metre in first 5 second, then 5 metre more in next 5 seconds, then so on. जो मैंने अभी एग्जाम्पल ली वैसे ही, मीन्स इक्वल डिस्टेंस कवर हो रहे हैं इक्वल इंटरवल में, तो हम बोलेंगे कि यूनिफॉर्म मोशन है, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन तब होगा जब वेलोसिटी जो है ऑब्जेक्ट की वो वेरी कर रही है विद टाइम, तब हम बोलेंगे कि जो ऑब्जेक्ट है वो क्या कर रहा है, एक नॉन यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है। For example car is moving on a crowded street. अब क्राउडेड स्ट्रीट है तो कई बार कार की वेलोसिटी बढ़ रही है, ठीक है, और कई बार जब, अ, क्राउड ज़्यादा हो रहा है उस स्ट्रीट पे तो वेलोसिटी कम हो रही है, तो कभी बढ़ रही है कभी कम हो रही है। तो जब वेलोसिटी बढ़ रही है, कम हो रही है, वेरी हो रही है, तो it means कि जो कार है वो एक यूनिफॉर्म मोशन में नहीं चल रही है, ठीक है। जब बढ़ रही है घट रही है वेलोसिटी, तो it means एक यूनिफॉर्मिटी नहीं है, एक यूनिफॉर्म मोशन नहीं है उसका, उस ऑब्जेक्ट का। तो it means वो क्या कर रही है, एक नॉन यूनिफॉर्म मोशन कर रही है जब उसकी वेलोसिटी वेरी कर रही है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे टाइप्स ऑफ मोशन, ठीक है। Next comes dimensions of motion. अब जो मोशन है, मोशन मीन्स कोई भी ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, ठीक है, with respect to its surroundings. अब वो जो मूव कर रहा है उसकी मूवमेंट को बताने के लिए हम क्या करते हैं, डायमेंशंस यूज कर रहे हैं। अब मूवमेंट जो है वो वन डायमेंशनल भी हो सकता है, वो टू डायमेंशनल भी हो सकता है और वो थ्री डायमेंशनल मोशन भी हो सकता है। अब ऑब्जेक्ट तो मूव कर रहा है, ठीक है, अब उस मोशन में उसकी एक डायमेंशन चेंज हो रही है, टू या फिर थ्री, उसी के बेसिस पे हमने जो है इसको बाइफर्केट किया है थ्री टाइप्स में। पहला आ जाएगा हमारा वन डायमेंशनल मोशन, सेकंड आ जाएगा हमारा टू डायमेंशनल मोशन, थर्ड आ जाएगा हमारा three dimensional motion. One dimensional motion क्या हो गया, जिसमें जो ऑब्जेक्ट है उसका एक कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है। मीन्स जैसे हमें पता है कि थ्री कोऑर्डिनेट्स होते हैं, एक्स, वाई और जेड। ये हमारा एक्स आ गया, ये वाई आ गया, ये हमारा जेड आ गया। इन तीन कोऑर्डिनेट में से अगर कोई एक coordinate, any one, any one coordinate is changing, ठीक है, तो हम बोलेंगे कि जो ऑब्जेक्ट है वो वन डायमेंशनल मोशन कर रहा है, ठीक है। इसकी एग्जांपल आ जाएगी motion of a freely falling body. अभी ये एग्जांपल, अभी ये आपको डेफिनेशन इस एग्जांपल से क्लियर हो जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर हम, मैं ये प्लेन ले लूँ, ठीक है, ये एक्स एंड वाई, और एक पर्सन है जिसने बॉल यहाँ से थ्रो की और ये बॉल जो है फ्रीली फॉल कर रही है, ठीक है, under the force of gravity, ठीक है। सो ये आ जाएगी हमारी वन डायमेंशनल मोशन के अंदर। कैसे? सपोज यहाँ पे हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है वन, ये है टू, ये कोऑर्डिनेट टू है और यहाँ पे y coordinate one two three and four, ठीक है। पहले पर्सन ने बॉल फेंकी, उस टाइम इसका वाई कोऑर्डिनेट्स थे टू एंड फोर। पहले एक्स कोऑर्डिनेट आता है फिर वाई कोऑर्डिनेट आता है, ठीक है। फिर जैसे जैसे बॉल नीचे आती गई under the force of gravity, तो एक्स क्या था टू और अभी किस पोजीशन पे आ गई है थ्री पे। फिर जब वो यहाँ पर आई तो एक्स हमारा रहा टू और वाई भी रहा टू, और जब यहाँ पे आया तो पोजीशन थी टू वन और एट द एंड इसकी पोजीशन होगी टू एंड ज़ीरो, ठीक है। अब हम देख रहे हैं यहाँ पे कि जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो क्या रह रहा है कांस्टेंट, बट जो only coordinate which is changing is y coordinate, that is this one, ठीक है। सो जो हमारी ये एग्जांपल होगी ये वन डायमेंशनल के अंदर कैसे है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है हमारा, that is y coordinate. So ये होता है हमारा वन डायमेंशनल मोशन जिसमें सिर्फ एक कोऑर्डिनेट की वैल्यू जो होती है चेंज होती है, ठीक है। ये हमारा हो गया वन डायमेंशनल मोशन। सेकंड आता है हमारा two dimensional motion. Two dimensional motion वो हो गया जिसमें दो कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो क्या होते हैं, चेंज होते हैं, ठीक है। For example motion of carrom coins, ठीक है। ये कैसे होगा, फॉर एग्जाम्पल ये हमारा एक कैरम कॉइन है और एक और हमारा कैरम कॉइन है जिसको हम स्ट्राइकर बोलते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इस पोजीशन पे, इस टाइम पे इसकी पोजीशन है सपोज टू कॉमा थ्री ले लेते हैं, यहाँ पे टू यहाँ पे थ्री, और इस स्ट्राइकर ने जब इस कैरम पोजीशन को स्ट्राइक किया, इसने अपनी पोजीशन यहाँ से बदल के सपोज यहाँ चला गया, यहाँ भी जा सकता है या कहीं पे भी जा सकता है, ठीक है। अगर सपोज वो यहाँ पे गया तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे ये थ्री है, यहाँ पे ये फोर है, तो उसके कोऑर्डिनेट्स बन गए थ्री एंड फोर। इस केस में हम देख रहे हैं कि यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट भी और वाई कोऑर्डिनेट भी चेंज हो रहे हैं, ठीक है। सो जहाँ पे दो कोऑर्डिनेट्स चेंज हो आउट ऑफ थ्री, उसको हम बोलते हैं टू डायमेंशनल मोशन, जैसे कि motion of carrom coins. Next comes the three dimensional motion. Three dimensional motion means क्या हो गया कि जहाँ पे थ्री कोऑर्डिनेट्स, ठीक है, तीनों के तीनों कोऑर्डिनेट्स चेंज हो, वो हमारा हो जाता है थ्री डायमेंशनल मोशन। अगेन इसको हम एक एग्जांपल से समझेंगे। फॉर एग्जांपल काइट फ्लाइंग। जब हम काइट को फ्लाई कर रहे होते हैं, ठीक है, आसमान में, तो हमने देखा कि काइट जो है कभी लेफ्ट राइट को जाती है, कभी लेफ्ट को जाती है, ठीक है। इमेजिन करो that you are flying a kite, तो काइट कभी राइट मूव कर रही है, कभी लेफ्ट मूव कर रही है। तो राइट और लेफ्ट का क्या मतलब हो गया कि उसका एक्स कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है, ठीक है। कभी हम देखते हैं कि काइट ऊपर की तरफ उड़ रही है, जब हम उसको कहते हैं ना खींचो काइट को, तो काइट हम देखते हैं कि काइट ऊपर की तरफ मुड़ रही है, ठीक है। और कई बार क्या होता है, काइट जो होती है नीचे की तरफ भी आने लगती है, ठीक है। तो it means उसका वाई कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है। और जेड कोऑर्डिनेट कैसे चेंज होता है कि मीन्स हम देखते हैं कि वो हमसे कितनी पास या फिर वो कितनी दूर है। जब हम काइट को डील देते हैं तो काइट बेसिकली हमसे क्या होती है, दूर जाती है, और जब हम काइट को खींचते हैं तो काइट हमारे पास आती है। तो it means जब हम काइट राइट या लेफ्ट जा रही है तो it means उसका एक्स या एक्स कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है। जब वो ऊपर या नीचे आ रही है तो it means उसका वाई कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है। जब हम उसको डील दे के ऊपर पीछे या फिर अपने पास खींचते हैं तो it means उसका जेड कोऑर्डिनेट भी चेंज हो रहा है। लेफ्ट राइट, ऊपर नीचे और आगे पीछे, ठीक है। अगर हम पास या दूर खींचे तो it means यहाँ पे उसके तीनों के तीनों कोऑर्डिनेट्स चेंज हो रहे हैं। So this is the example of three dimensional motion, ठीक है। नेक्स्ट कम्स डिस्टेंस, ठीक है। हमारे सिलेबस में कॉन्सेप्ट था मोशन का, रेस्ट का, ठीक है, उसके बाद स्पीड, वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन का। बट बिफोर that हम देखेंगे कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, फिर हम अपने उन टॉपिक्स पे जंप करेंगे। डिस्टेंस ये सबको मालूम है, ठीक है, whether they are from science background और नॉट, ये कुछ ऐसी टर्म्स हैं अभी जितनी भी मैंने कराई ये सबको ऑलमोस्ट मालूम होती हैं, ठीक है। सो डिस्टेंस हमारा होता है कि length of actual path traversed by body between initial and final position, कि इनिशियल जहाँ से उसने स्टार्ट किया था और फाइनल रूट जाने में उसने कौन सा पाथ चूज किया।
एक्चुअल पाथ ट्रैवर्स्ड, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं इसको ले लेती हूँ A B C and D, ठीक है। सो ए से डी जाने में वो कौन सा पाथ चूज कर रहा है, वो पाथ हमारा आ जाएगा डिस्टेंस पूरा का पूरा। अगर वो ए टू डी जा रहा है इस पाथ से तो हमारा डिस्टेंस क्या बन जाएगा, ये वाला लाइन हमारा डिस्टेंस बन जाएगा। जो भी पाथ वो ऑब्जेक्ट ले रहा है वो हमारा डिस्टेंस बन जाएगा। और अगर वो ए से डी जाने में ये, अ, पाथ चूज नहीं कर रहा है, वो जा रहा, वो जा रहा है एक लंबे रास्ते से, ठीक है, A to B, B to C and C to D, तो उस केस में डिस्टेंस क्या हो जाएगा, हमारा डिस्टेंस हो जाएगा A B plus B C plus C D, ठीक है। सो इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन जाने के लिए जो भी पाथ ऑब्जेक्ट चूज करता है वो हमारा डिस्टेंस बन जाता है। इरिस्पेक्ट कि वो छोटा पाथ ले सकता था, बड़ा पाथ ले सकता था, यहाँ पे हमने ये नहीं देखना छोटा या बड़ा पाथ, उसने उस डिस्टेंस पे पहुँचने के लिए एक्चुअल में कौन सा पाथ लिया, एक्चुअल में कौन सा पाथ लिया वो हमारा बन जाएगा डिस्टेंस, ठीक है। अब जो है डिस्टेंस जो है हमारा क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। अब ये स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी क्या होते हैं? स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है जिसमें हम सिर्फ मैग्नीट्यूड देखते हैं। Magnitude means numerical value, numerical value देखते हैं कि अगर ए से डी तक जा रहा है और हर एक साइड इसकी सपोज ये थ्री है, ये फाइव है, ये थ्री, ये फाइव, ठीक है। सो अगर वो ए से डी तक जा रहा है, ये डी ले लेते हैं, A B C and D, अगर वो ए से डी तक जा रहा है तो उसका एक्चुअल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो उसका डिस्टेंस हो जाएगा इलेवन, ठीक है। सो ये जो इलेवन है यही हमारा मैग्नीट्यूड है। जब हम सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करते हैं तो वो हो जाता है हमारा स्केलर क्वांटिटी। अगर हम इसी मैग्नीट्यूड के साथ अगर हम डायरेक्शन भी ऐड कर दें तो वो बन जाएगा हमारा वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। सो स्केलर क्वांटिटी में हम सिर्फ मैग्नीट्यूड देखते हैं और वेक्टर क्वांटिटी में हम मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन भी देखते हैं, ठीक है। सो ये हो गया हमारा scalar quantity and vector quantity, ठीक है। स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, अ, जो पॉइंट ऑफ डिफरेंस है वो ये है कि अगर हमें स्केलर क्वांटिटीज़ को ऐड करना हो तो हम सिंपली उनको ऐड कर सकते हैं, उसके लिए हमें स्पेशल रूल्स की ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर हमें डिस्टेंस को ऐड करना है, ठीक है, तो हम सिंपल देखेंगे कि ए से बी जाने में अगर उसको थ्री लगा और बी से सी जाने में उसको फाइव यूनिट्स लगे तो टोटल कितना हो जाएगा, ये एट यूनिट्स हो जाएगा। तो हम जब भी स्केलर क्वांटिटीज़ को ऐड करते हैं, ऐड करना हो या सब्ट्रैक्ट करना हो तो हम सिंपली उनको ज्वाइन या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। But on the other hand अगर हमें वेक्टर क्वांटिटीज़ को ऐड या सब्ट्रैक्ट करना हो तो उसके लिए स्पेशल रूल्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम बोल सकते हैं कि वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन या वेक्टर लॉ ऑफ सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो हम उनको सिंपली ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। अभी के लिए आपको सिर्फ इतना जानना ज़रूरी है कि इनके लिए हमारे को स्पेशल रूल्स की ज़रूरत नहीं होती है फॉर एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, और वेक्टर क्वांटिटीज़ के लिए हमें स्पेशल रूल्स की ज़रूरत होती है फॉर एडिशन और सब्ट्रैक्शन। और इसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है और इसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन भी होता है। और जो इसके एग्जाम्पल्स हैं, कौन सी कौन सी एग्जाम्पल स्केलर के अंदर आएंगी, कौन सी कौन सी वेक्टर के अंदर, वो हम एक एक करके देखेंगे, ठीक है। जैसे आ, मैं आपको पढ़ाऊंगी डिस्टेंस के बारे में, डिस्प्लेसमेंट के बारे में, वो हम देख लेंगे कि वो स्केलर है या वेक्टर है, वो मैंने साथ साथ स्लाइड्स में लिखा हुआ है। उसके बाद हम देखेंगे फोर्स के बारे में देखेंगे, मोमेंटम के बारे में देखेंगे, इम्पल्स के बारे में देखेंगे, एक्सेलरेशन के बारे में, स्पीड के बारे में, वेलोसिटी के बारे में। ये सारी टर्म्स जब हम पढ़ेंगे तो साथ साथ में ही देख लेंगे कि कौन सी क्वांटिटी हमारी स्केलर के अंदर आएगी और कौन सी वेक्टर के अंदर। अभी के लिए I hope कि आपको स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी का कंसेप्ट आ गया होगा, ठीक है। सो जो डिस्टेंस है हमारा वो बेसिकली अ स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। अब अगर हम इसकी बात करें एसआई यूनिट की, तो एसआई यूनिट होता है मीटर, और सीजीएस यूनिट में अगर हम बात करें तो सीजीएस यूनिट डिस्टेंस का हो जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है। अब बात करते हैं वैल्यू की। जो वैल्यू होती है डिस्टेंस की वो पॉजिटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, बट कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। याद रखना जो स्केलर क्वांटिटीज होती है ना, इसको आप सिर्फ याद रखना, आपको ईजी रहेगा, आपको फिर हर एक चीज़ के अलग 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 याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्केलर क्वांटिटी पॉजिटिव और जीरो होंगी, नेगेटिव नहीं होंगी। बट जितनी भी वेक्टर क्वांटिटीज़ है ना, क्योंकि उसमें कंसेप्ट डायरेक्शन का भी आ जाता है, तो वो जो वेक्टर क्वांटिटीज़ होती हैं हमारी नेगेटिव भी हो जाती हैं। क्यों? अगर हम उसकी डायरेक्शन हमने फिक्स्ड कर दी कि उनको फिक्स डायरेक्शन में जाना है, और अगर वो उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं तो मीन्स कि उनकी वैल्यू नेगेटिव भी होगी, ठीक है। बट अगर हम स्केलर की बात करें, स्केलर जो होता है वो पॉजिटिव होता है, जीरो होता है, बट नेगेटिव नहीं होता। और distance being a scalar quantity, या तो वो पॉजिटिव होगा या वो जीरो होगा, ठीक है। जीरो कब होगा? जब वो रेस्ट पे है। अगर ऑब्जेक्ट ए जो है यहाँ पे पोजीशन है और अगर उसने कोई डिस्टेंस ट्रैवल ही नहीं किया, वो रेस्ट पे है, it means कि उसका जो डिस्टेंस ट्रैवल हुआ वो कितना हुआ? जीरो, ठीक है। अब जो इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ करते हैं फॉर मेजरिंग डिस्टेंस वो होता है ओडोमीटर। जो व्हीकल में एक हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है ओडोमीटर, वो हमें डिस्टेंस बताता है। आपने देखा होगा बाइक्स वगैरह पे भी ये होता है, जिससे हमें पता चलता है कि गाड़ी अभी तक कितना किलोमीटर चल चुकी है। तो कितना किलोमीटर चल चुकी है, it means वो हमें बता रही है कि कितना डिस्टेंस वो ट्रेवल कर चुकी है। तो उस इंस्ट्रूमेंट का नाम होता है ओडोमीटर। ठीक है, सो आई होप आपको डिस्टेंस का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। Now coming to the next concept that is displacement. Last slide में जैसे मैंने आपको बताया कि एक ऑब्जेक्ट जो था जिसने ए से डी तक जाना था, अब डिपेंड करता है उसने कौन सा पाथ लिया, डायरेक्टली ए टू डी लिया है या वो ए से बी गया या बी से फिर सी और सी से डी, जो भी उसने पाथ ट्रैवल किया वो हमारा डिस्टेंस बन जाएगा। ठीक है, जो भी पाथ लिए, चाहे शॉर्टेस्ट हो या फिर लॉन्गेस्ट हो या कोई बीच का हो, जो भी बॉडी फाइनल पोजीशन पहुँचने के लिए जो भी पाथ ले रही है वही हमारा डिस्टेंस है। बट अब डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, यहाँ पे हमने ये नहीं देखना कि बॉडी ने कौन सा एक्चुअल में पाथ लिया, कौन सा लॉन्गेस्ट था, उसने कौन सा लिया। हम सिंपल देखेंगे कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा है। अगर ए टू डी जाना है तो हम देखेंगे ए से उसने स्टार्ट किया, ये इनिशियल पोजीशन है, डी उसकी फाइनल पोजीशन है। तो ए से डी पहुँचने के लिए एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो भी होगा वो हमारा डिस्प्लेसमेंट बन जाएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर हमें ए टू सी जाना है, ठीक है, ए टू सी जाना है, तो अगर वो डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो वो पहले A to, A to B जाएगा, बी टू सी जाएगा, ये हमारा हो जाएगा डिस्टेंस जो भी उसने एक्चुअल डिस्टेंस कवर किया है। बट अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो डिस्प्लेसमेंट में हमें ए टू सी जाने के लिए हम क्या करेंगे, एक यहाँ से डायरेक्ट देखेंगे कि शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा है, वो शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा हो जाएगा, सिंपल ए से सी जो हमारी लाइन जा रही होगी वो हमारा शॉर्टेस्ट पाथ आ जाएगा और वही हमारा क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट भी होगा। ठीक है, सो आई होप आपको डिस्प्लेसमेंट का कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब यहाँ पे जो मैंने एग्जांपल ले रही हूँ वो मैं एक रेक्टेंगल की ले रही हूँ, हो सकता है पेपर में आपको कोई भी पोजीशन पूछी जा सकती है। इस केस में अगर मैं बात करूँ ए से सी जाने के लिए, ठीक है, ये अगर हम इसको ले लें फोर, इसको ले लें थ्री, और अगर आपको पूछे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है या फिर डिस्प्लेसमेंट निकालनी है ए टू सी जाने के लिए, तो इसमें लिए आपको कुछ मैथमेटिकल, मैथमेटिकल फॉर्मूलेज आपको आना ज़रूरी है। इसके लिए अगर आपको पाइथागोरस थ्योरम का फॉर्मूला पता होगा तभी आप इसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाल सकते हो। ठीक है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इस केस में जो हमारा निकलेगा वो निकलेगा पाइथागोरस थ्योरम से, जहाँ पे निकलेगा बेस का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर होता है बेस का स्क्वायर that is four square और परपेंडिकुलर का स्क्वायर that is three का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा sixteen plus nine equals to twenty five और ये किसके बराबर हो जाएगा फाइव के। तो it means जो डिस्प्लेसमेंट है इस केस में वो क्या है हमारी फाइव। ठीक है, इसी तरह से वो आपको कोई भी डायग्राम पूछ सकते हैं, हो सकता है वो आपसे सर्कल का पूछ लें।
ठीक है, सर्कल का पूछ लें, ये हमारा सेंटर है, ये ए ले लेते हैं और ये बी ले लेते हैं। अगर पूछें कि ए टू बी जाना है और वो उसने एक्चुअल डिस्टेंस जो कवर किया है वो कितना होगा, तो ए से बी जाने के लिए जो डिस्टेंस होगा वो हमारा हो जाएगा पाई आर। और ये आप लोगों को तभी पता होगा जब आपको मैथमेटिकल फॉर्मूलाज पता होंगे, क्योंकि सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर। और ये जो है ये सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल में ये क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा टू से, क्योंकि हम पूरा सर्कल कवर नहीं कर रहे, हम हाफ कर रहे हैं, तो ये हमारा हो जाएगा पाई आर। तो ए से बी जाने के लिए हमें जो डिस्टेंस है वो कितना लग रहा है, पाई आर। ठीक है, और अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं कि ए से बी जाने के लिए, तो हमें ये चीज़ नहीं देखनी है जो एक्चुअल बात है, हमें शॉर्टेस्ट देखना है। तो ए टू बी हम जाने के लिए शॉर्टेस्ट हमारा क्या आ जाएगा ये, और ये चीज़ हम क्या कहते हैं, ये क्या चीज़ बनती है हमारी डायामीटर। ठीक है, तो डायामीटर किसके बराबर होता है, टू आर के, रेडियस का डबल होता है। सो इट ऑल डिपेंड्स कि आपको मैथमेटिकल फॉर्मूलेस कितने आते हैं, तो कोई भी डायग्राम कुछ भी रूट दे सकते हैं, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, फिर आप वो चीज़ निकाल सकते हो। और I would suggest कि कुछ जो डायग्राम्स हैं जैसे स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ट्रायंगल हो गया या फिर सर्कल हो गया, इनके आप कुछ फॉर्मूलाज भी देख लो। ठीक है, सो डिस्प्लेसमेंट हो गया, shortest, shortest distance between initial and final, quantity हो जाएगी हमारी ये वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, क्योंकि इसमें जो क्या होता है हमारा जो होता है डायरेक्शन भी इन्वॉल्व हो गई होती है, क्योंकि अगर हमारी ये इनिशियल पोजीशन थी, ये फाइनल पोजीशन थी, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमें देखना है फ्रॉम ए टू डी, क्योंकि हम इनिशियल टू फाइनल देखते हैं, तो इट मीन्स यहाँ पे डायरेक्शन भी इन्वॉल्व हो रही है, तो जहाँ डायरेक्शन इन्वॉल्व हो रही है वो हमारी हो जाएगी वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, ऐसा यूनिट हो जाएगा अगेन इसका मीटर या और सीजीएस में सेंटीमीटर, क्योंकि हम यहाँ पे बेसिकली डिस्टेंस ही देख रहे हैं कि कितना ट्रैवल हुआ है। ठीक है, बट ये डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है, हम सिर्फ देख रहे हैं कि कितना लेंथ हुआ है। सो हमारा आ जाएगा मीटर और सेंटीमीटर। वैल्यूज की होती है पॉजिटिव भी, नेगेटिव भी और ज़ीरो भी। ठीक है, positive, negative and zero. Zero किस तरह से होगी, फॉर एग्जांपल अगर एक पर्सन ए यहाँ से स्टार्ट कर रहा है और वो यहाँ से होते हुए फिर यहाँ पे बी से सी की तरफ जाते हुए, सी से डी की तरफ जाते हुए, डी से अगेन ए की तरफ जाएं, तो इनिशियल पोजीशन क्या है ए, फाइनल पोजीशन क्या है ए, तो हमारा जो डिस्प्लेसमेंट होगा ज़ीरो होगा। और अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस हमारा इस केस में क्या हो जाएगा, डिस्टेंस होगा हमारा पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, जो भी हमारा पेरीमीटर होता है रेक्टेंगल का वो हमारा डिस्टेंस बन जाएगा, that is two L plus B. ठीक है, तो इतना डिस्टेंस उसने कवर किया होगा। ठीक है, अभी नेगेटिव कैसे हो जाएगा, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें एक नंबर लाइन की, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पे कंसेप्ट होता है डायरेक्शन का, ठीक है, अगर वो पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, तो हम बोलेंगे, अगर हमने उसको बोला ऑब्जेक्ट को कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना है, टुवर्ड्स राइट मूव करना है, तो यहाँ पे हो जाएगा, सपोज ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ ट्रेवल किया तो कितना ट्रेवल किया, दो यूनिट्स ट्रेवल किया, उसकी डिस्प्लेसमेंट टू है, बट ये पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, क्योंकि हमने उसको बोला था राइट को मूव करना है, वो भी जिस डायरेक्शन में बोला उसी डायरेक्शन में जा रहा है, सो यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी पॉजिटिव टू। बट जहाँ पे डायरेक्शन मैंने कहा था ना इन्वॉल्व हो जाती है, जब भी डायरेक्शन इन्वॉल्व हो जाती है वहाँ पे वैल्यूज नेगेटिव भी आती हैं। रीज़न बीइंग कि जो डायरेक्शन हमने बोली गई है अगर वो उस डायरेक्शन में कोई चीज़ ना जाए, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जाए, तो वही वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, नेगेटिव भी हो जाएगी। But on the other hand अगर ऑब्जेक्ट जो है उल्टी डायरेक्शन में मूव करने लगे तो इस केस में भी डिस्प्लेसमेंट वन तो होएगी, वन यूनिट तो होएगी, बट क्या हो जाएगी, माइनस में। क्यों? क्योंकि उसकी डायरेक्शन जो है चेंज हो गई है जो हमने बोली थी। सो, यहाँ पे भी उसके डिस्प्लेसमेंट जो है वन यूनिट है, बट नेगेटिव में क्यों? क्योंकि उसकी डायरेक्शन अपोजिट है। सो, जब डायरेक्शन का कंसेप्ट हो जाता है तो हमारे पास वैल्यूज नेगेटिव भी आती हैं। सो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव कैसे होती है, नेगेटिव कैसे होती है और जीरो कब होती है, ठीक है। Next comes the concept of speed. अब स्पीड क्या होता है ये सबको मालूम होगा कि स्पीड जो होती है हमारी क्या होती है, rate of change of position of an object with time in any direction. Means कि rate of change of position means कि उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया कितने टाइम में और इन एनी डायरेक्शन, ठीक है। इसका फॉर्मूला बन जाएगा distance travel upon time taken. ये सबको मालूम होता है, ये जनरल कंसेप्ट है स्पीड का कि एक ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया कितनी देर में, वो हमारी हो जाती है speed, as simple as that. और जब इन्होंने डेफिनेशन में लिखा है the rate of change of position of an object with time in any direction, तो जब डायरेक्शन का डायरेक्शन पर्टिकुलर नहीं है, हम किसी भी डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, तो उसका ये मतलब हो गया कि ये क्वांटिटी कौन सी है हमारी, ये हमारी स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। और हम अगर हम इसकी एसआई यूनिट की बात करें तो एसआई यूनिट हमारी बन जाएगी मीटर पर सेकेंड और सेंटीमीटर पर सेकेंड। कैसे स्पीड हो गया distance travel upon time taken, और डिस्टेंस को हम लेंगे मीटर में, टाइम को लेंगे हम सेकेंड में। ये हो गया in terms of SI unit, ठीक है। और अगर हम सीजीएस की बात करें तो डिस्टेंस हमारा होगा सेंटीमीटर में, टाइम होगा सेकेंड में। सो इसकी एसआई यूनिट बन गई मीटर पर सेकेंड और सीजीएस में बन गई सेंटीमीटर पर सेकेंड। क्वांटिटी स्केलर, और मैंने आपको बताया था जब क्वांटिटी स्केलर हो तो वैल्यूज क्या होती हैं, पॉजिटिव होती है या फिर जीरो होती है, बट नेवर नेगेटिव, उसकी वैल्यू नेगेटिव नहीं होगी।
अब जो स्पीड है वो ज़ीरो कैसे होएगी? अगर डिस्टेंस जो होगा हमारा ज़ीरो होगा, अगर ऑब्जेक्ट एक रेस्ट पे है तो it means कि वो डिस्टेंस क्या कर रहा है, ज़ीरो ट्रैवल कर रहा है। तो अगर वो डिस्टेंस, अगर वो हिल ही नहीं रहा है, वो रेस्ट पे है, डिस्टेंस ही नहीं कवर कर रहा है, तो मीन्स उसकी स्पीड भी क्या है, ज़ीरो है, रेस्ट पे है। ठीक है, इंस्ट्रूमेंट जो हम यूज़ करते हैं फॉर स्पीड को मेजर करने के लिए वो होती है स्पीडोमीटर, जो हमारे बाइक्स वगैरह में लगे होते हैं और ऑटोमोबाइल्स में। ठीक है, हम देखते हैं ना कि हमें कैसे पता चलता है कि हमारी गाड़ी किस स्पीड से चल रही है, तो वो जो इंस्ट्रूमेंट हमें जो बताता है स्पीड के बारे में इस तरह का होता है, जो हमें हमारी स्पीड के बारे में बताता है, जो गाड़ियों में ऑटोमोबाइल्स में लगा होता है उसको हम स्पीडोमीटर बोलते हैं। ठीक है, then comes the types of speed. अब स्पीड कितने तरह की होती है? चार तरह की होती है। एक होती है uniform speed, variable speed, average speed and instantaneous speed. Uniform speed हो गया, ये मैंने आपको यूनिफॉर्म मोशन में भी बताया था। जब ऑब्जेक्ट कवर करता है equal distance in equal interval of time, तो हमारा बन जाएगा वो यूनिफॉर्म स्पीड। सेम एग्जाम्पल, ठीक है, पहले पाँच सेकंड में अगर वो सपोज दो मीटर कवर कर रहा है, नेक्स्ट फाइव सेकंड में अगेन वो दो मीटर कवर कर रहा है और नेक्स्ट फाइव में फिर से दो मीटर कवर कर रहा है, मीन्स कि इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, तो हमारा क्या बन जाएगा वो uniform speed. On the other hand variable speed, जिसको हम नॉन यूनिफॉर्म स्पीड भी बोलते हैं, उसमें क्या होता है, ऑब्जेक्ट जो है अनइक्वल डिस्टेंस कवर करता है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम फाइव फाइव सेकेंड्स का गैप ले लेते हैं। पहले पाँच सेकेंड सपोज वो चल रहा है पाँच मीटर, ठीक है, सपोज एक गाड़ी है जो क्राउडेड एरिया में है, वो पहले पाँच मीटर, पहले पाँच सेकेंड चल रही है पाँच मीटर, फिर ट्रैफिक होने की वजह से वो हो सकता है नेक्स्ट पाँच सेकेंड में सिर्फ तीन मीटर ही कवर कर पाई है, और फिर से आगे जाके वो जो क्राउड था वो थोड़ा हट गया और नेक्स्ट फाइव में उसने फिर से क्या किया, स्पीड जो है, जो अपना डिस्टेंस कवर किया वो फोर मीटर किया। तो मीन्स कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में जब जो ऑब्जेक्ट है हमारा अनइक्वल डिस्टेंस कवर करता है तो वो हमारा क्या बन जाता है, वेरिएबल स्पीड या फिर नॉन यूनिफॉर्म स्पीड बन जाता है। ठीक है, अब आता है कंसेप्ट एवरेज स्पीड का। एवरेज स्पीड क्या होता है कि हमने एवरेज में देखना कि हमारी स्पीड कितनी रही, तो हमारी स्पीड कितनी रही उसको हम कैसे देख, देखते हैं कि ऑब्जेक्ट ने टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया और टोटल टाइम कितना लगा उसको उस टोटल डिस्टेंस को कवर करने में। ठीक है, ए से बी जाने में, ठीक है, ऑब्जेक्ट की स्पीड थी टोटल डिस्टेंस कवर्ड और टोटल टाइम टेकन। उसने सपोज डिस्टेंस कवर किया फिफ्टी किलो, फिफ्टी मीटर्स का, ठीक है। देन बी से सी जाने में उसने distance, fifty metre distance cover किया उसने टेन सेकेंड्स में। देन उसने कवर किया, अ, sixty metre in twenty seconds, then ten metre, ठीक है, इन अगेन टेन सेकेंड्स, ठीक है। सो हर एक जगह उसका जो डिस्टेंस था और जो टाइम था वो वेरी कर रहा है। सो अगर हमें एवरेज स्पीड निकालनी है तो हम क्या कर लेंगे, टोटल डिस्टेंस ले लेंगे, that is sixty, fifty plus sixty plus ten जो हमारा हो जाएगा वन ट्वेंटी मीटर उसने टोटल डिस्टेंस किया। और कितनी देर में किया, twenty, thirty and forty, forty seconds में। तो ये हमारा आ जाएगा थ्री। सो थ्री मीटर पर सेकेंड जो था उसका एवरेज स्पीड रहा, ठीक है। देन कम्स इंस्टेंटेनियस स्पीड। ये होता है हमारा speed of an object at particular instant of time. किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का कितना स्पीड रहा वो हमारा बन जाता है इंस्टेंटेनियस स्पीड। अब जो हमने लास्ट स्लाइड में बात की अबाउट दिस स्पीडोमीटर, अगर मैं इसकी बात करूं तो जो स्पीडोमीटर है जो हमें स्पीड बताता है वो कौन सी स्पीड बताता है, यूनिफॉर्म स्पीड बताता है, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड बताता है, एवरेज स्पीड बताता है या फिर इंस्टेंटेनियस स्पीड बताता है। सो अब खुद सोच के बताओ वो हमें कौन सी स्पीड बताता है, सोचो। तो इसका आंसर होगा कि जो स्पीडोमीटर होता है हमें इंस्टेंटेनियस स्पीड बताता है कि उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे हमारा मोटर व्हीकल का क्या स्पीड है। हम देखते हैं कभी हम अचानक फोर्टी, अ, फोर्टी की स्पीड से चल रहे होते हैं, फोर्टी किलोमीटर पर आवर, या फिर कभी उसी नेक्स्ट मोमेंट पे ही देखें तो हमारा स्पीड बढ़ के फिफ्टी हो जाता है। फिर कभी हम देखें मतलब हर इंस्टेंट, हर प-, उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे की ही ये स्पीड बताता है, क्योंकि जैसे जैसे हमारा टाइम वेरी करता है उसकी हमारी स्पीड भी वेरी कर रही होती है। सो इट मीन्स उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे क्या स्पीड होती है वो हमें क्या बताता है, स्पीडोमीटर ही बताता है। जो स्पीडोमीटर हमें बता रहा होता है वो इंस्टेंटेनियस स्पीड ही होती है, ठीक है। आई होप आपको इतना चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब हम, अ, देखते हैं कि इसमें ग्राफ जो इन्वॉल्व है, ठीक है, स्पीड के केस में हम बनाते हैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ, ठीक है। वो मैंने इस टाइम, अ, मैंने खुद ऐड नहीं किया है, मैं अभी आपको बना के बताऊंगी कि किस तरह से उसके ग्राफ रहते हैं, ठीक है। Now coming to the graphs, अगर हम इस केस में बनाएंगे, इस केस स्पीड के केस में हमारा अब जो स्पीड जो है वो किस पे डिपेंड करती है, हमने स्पीड का क्या देखा था, स्पीड जो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो जब हमें स्पीड के लिए, कई बच्चों को पता ही नहीं होता कि हमें एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पे क्या लेना होता है, किन टर्म्स के बीच में ग्राफ बनता है। अब देखो कि पहले मैं बताऊंगी कि ग्राफ बनता कैसे है, किस तरह से हमें बनाना होता है और वैल्यूज़ किस तरह से लेते हैं, सो that paper में अगर आपको कोई भी किसी भी तरह का ग्राफ पूछ लें तो आपको आता हो कि किस तरह से बनता है ग्राफ या उस ग्राफ को किस तरह से रीड करना होता है, ठीक है। अब स्पीड जो होती है वो होता है डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया आपने कितनी देर में। तो मीन इसमें जो दो क्वांटिटीज जो हम ले रहे हैं वो है डिस्टेंस और टाइम। तो it means जब भी हमने स्पीड का ग्राफ बनाना है तो वो कौन सा होएगा, डिस्टेंस और टाइम का। हो सकता है पेपर में आपसे पूछें कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ हमें किसके बारे में बताता है, तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ हमें स्पीड के बारे में बताएगा, फर्स्ट थिंग, ठीक है। अब इनके ग्राफ किस तरह से बनेंगे, डिस्टेंस टाइम ग्राफ, ठीक है। यहाँ पे हम एक्स एक्सिस पे ले लेंगे टाइम, वाई एक्सिस पे ले लेंगे डिस्टेंस, ठीक है। अब इसमें हम दो केस पढ़ेंगे, यूनिफॉर्म का और नॉन यूनिफॉर्म स्पीड का, ठीक है। यूनिफॉर्म स्पीड में हमने देखा था कि वो इक्वल डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा था in equal interval of time, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल पहले पाँच सेकेंड उसने डिस्टेंस ट्रैवल किया टेन का, टेन मीटर्स, नेक्स्ट फाइव सेकेंड्स भी उसने टेन ही किए, नेक्स्ट फाइव सेकेंड्स भी उसने टेन सेकेंड्स ही किए, ठीक है। सो हमारा क्या हो रहा है, इक्वल इंटरवल में equal time, equal distance cover हो रहा हुआ है, ठीक है। सो पहले पाँच सेकेंड उसने डिस्टेंस कवर किया दस मीटर का, ठीक है। नेक्स्ट पाँच सेकेंड उसने फिर दस मीटर किए, मीन्स नेक्स्ट पाँच मतलब अब टाइम कितना हो गया है टेन, क्योंकि ये नेक्स्ट फाइव है ना, हम इनमें ऐड करते जाएंगे, पहले पाँच, नेक्स्ट पाँच, और नेक्स्ट पाँच में उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, दस यूनिट्स और, तो टेन और टेन हमारा कितना हो गया ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक उसने पहले पाँच सेकंड में दस यूनिट्स किए, अगले पाँच सेकंड में उसने फिर से दस यूनिट किए, नेक्स्ट पाँच सेकंड में उसने फिर से दस किए, that is thirty. तो मीन्स इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, ठीक है। सो ये पॉइंट आ जाएगा, एक यहाँ पे आ जाएगा, एक यहाँ पे आ जाएगा और एक यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। कोऑर्डिनेट्स के हिसाब से पहले पाँच का ये था, पाँच, पहले पाँच में दस सेकंड किए, नेक्स्ट पाँच में फिर से दस किए और नेक्स्ट पाँच में फिर से दस किए, ठीक है। तो इसका जो ग्राफ बनेगा ये कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। ये मैं फिर से बता देती हूँ, distance time graph in case of uniform speed, ये हमारा बनेगा कुछ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, इस तरह से हमारा बनेगा, ठीक है। इसमें जो हमारा जो गैप होता है ये हमारा सेम होता है। फॉर एग्जांपल पहले पाँच सेकंड उसने दस मीटर किया, नेक्स्ट पाँच सेकंड उसने हमारा फिर से दस यूनिट किया, तो इसी तरह से सो ऑन। सो हमारा ग्राफ क्या बनेगा, एक स्ट्रेट लाइन बनेगा in case of uniform speed, ठीक है।
क्योंकि ये गैप हम देख रहे हैं ये क्या होते हैं, ये सेम सेम होते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें डिस्टेंस टाइम ग्राफ की, in case of non uniform speed, non uniform speed means यहाँ पे क्या होएगा, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में अनइक्वल डिस्टेंस कवर होगा। मीन्स पहले पाँच सेकंड में सपोज ऑब्जेक्ट चलता है सात किलोमीटर, नेक्स्ट, सात मीटर सॉरी, नेक्स्ट पाँच सेकंड में वो चलता है वो थ्री, फॉर एग्जांपल सिक्स मीटर चलता है। नेक्स्ट फाइव सेकंड में सपोज वो फाइव पे आ जाता है, नेक्स्ट फाइव पे सपोज वो थ्री पे आ जाता है। ठीक है, सो इसको अगर हम बना लें फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, और यहाँ पे अगर हम ले लें, अ, पहले में seven, seven eight nine ten thirteen, या आप कोई भी इस तरह से डिस्टेंस ले सकते हो। ठीक है, मैं सिर्फ इन्हीं के गैप के हिसाब से ले रही हूँ, एटीन ट्वेंटी वन। ठीक है, ये मैं इन वैल्यूज़ के हिसाब से ले रही हूँ क्योंकि यहाँ पे स्पेस कम है। ठीक है, पहले पाँच सेकंड उसने सेवन यूनिट्स चले, नेक्स्ट फाइव यूनिट उसने सिक्स मोर यूनिट्स चले, तो सेवन प्लस सिक्स कितना हो गया, थर्टीन। इसलिए मैंने डायरेक्ट यहाँ पे थर्टीन लिखा है। बट जब हम ग्राफ की बात करते हैं तो ये जो पॉइंट्स होते हैं ये बेसिकली इक्वल होते हैं। अगर मैंने यहाँ सेवन लिया तो यहाँ फोर्टीन, यहाँ ट्वेंटी वन लेना चाहिए था। ठीक है, बट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग इस तरह से मैंने अभी रैंडम वैल्यूज ली हैं। ठीक है, सो, नेक्स्ट फाइव सेकेंड्स में उसने क्या चले, सिक्स और यूनिट्स चले, सिक्स और यूनिट्स चले तो मतलब वो अब थर्टीन यूनिट्स पे पहुँच चुका है। नेक्स्ट फाइव यूनिट्स सेकेंड्स पे उसने पाँच यूनिट्स और चले, तो थर्टीन प्लस फाइव हमारा हो गया एटीन। तो अब उसने कितना अभी तक डिस्टेंस ट्रैवल कर चुका है, वो एटीन यूनिट्स कर चुका है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं इक्वल इंटरवल पे अनइक्वल जो है डिस्टेंस ट्रैवल हो रहा है। सो एक पॉइंट हमारा यहाँ पे आएगा, एक यहाँ पे आएगा, एक यहाँ पे आएगा। सो बेसिकली जो हमारा ये ग्राफ बनता है ये कुछ इस तरह से बनता है। ठीक है, हमारा जो नॉन यूनिफॉर्म के केस में जो हमारा ग्राफ बनेगा बिटवीन डिस्टेंस एंड टाइम, ये बनेगा ऐसे। यहाँ से देखें तो पहले पाँच सेकंड उसने एक इतना डिस्टेंस ट्रैवल किया, नेक्स्ट पाँच सेकंड में उसने इतना डिस्टेंस ट्रैवल किया, हम देख रहे हैं डिस्टेंस अब बढ़ रहा है। नेक्स्ट फाइव सेकंड्स में उसने हमारा डिस्टेंस जो है वो इतना ज़्यादा ट्रैवल किया। सो पहले पाँच सेकंड इतना सा था, नेक्स्ट पाँच सेकंड डिस्टेंस बढ़ गया, नेक्स्ट फाइव सेकंड डिस्टेंस और भी बढ़ गया। सो इक्वल इंटरवल में जो डिस्टेंस है वो अनइक्वल ट्रैवल कर रहा है, इक्वल टाइम इंटरवल में अनइक्वल डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल कर रहा है। सो आई होप कि आपको नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के केस में जो डिस्टेंस है वो किस तरह से नॉन यूनिफॉर्म के केस में, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के केस में जो डिस्टेंस, जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है वो इस तरह से क्यों बना वो आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, सो आज के लेक्चर में बस इतना ही रखते हैं। सो बाकी की जो इसी को कंटिन्यू करते हुए बाकी लेक्चर्स भी आपको मिल जाएंगे। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you class.